हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आपको कि हमने thermocouple को कैसे चेक करना है। thermocouple देखो, आपको सिंपल आप लोग क्या करते हैं, कंटिन्यूटी चेक करते हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताऊंगा ये के टाइप thermocouple है। जो thermocouple होती है उसमें ना दो टाइप की आती हैं, एक होती है सिंप्लेक्स, एक होती है डुप्लेक्स। अब आपसे एक क्वेश्चन मैं करता हूँ कि सिंप्लेक्स कौन से टाइप की होती है और डुप्लेक्स कौन से टाइप की होती है। यदि सिंप्लेक्स टाइप और डुप्लेक्स टाइप आप बता सकते हैं तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। यदि आपको सही होगा तो अच्छी बात है, यदि आप अच्छा डिफाइन कर सकते हैं तो आप यहाँ पर डिफाइन कर देंगे तो आप इंटरव्यू में भी डिफाइन कर देंगे कि सिंप्लेक्स कौन सी होती है और डुप्लेक्स कौन सी होती है। तो मैं आपको बताता हूँ, सिंप्लेक्स जो होती है उसमें सिर्फ दो पॉइंट होते हैं और डुप्लेक्स में चार पॉइंट होते हैं। सिंप्लेक्स में क्या होता है कि ये अभी डुप्लेक्स है, इसमें आप देखोगे दो येलो तार हैं, दो रेड तार हैं। अब आपको ये पता करना है कि कौन सी thermocouple किसके साथ मतलब सही वर्क कर रही है। तो सिंपल सी बात एक बताता हूँ, आप एक मल्टीमीटर लेके क्वान्टिटी चेक कर लीजिए। जब मीटर लेके क्वान्टिटी चेक करोगे तो आपके में जो एक रेड और एक येलो आपस में बोलेंगी, मतलब कंटिन्यू बोलेंगी, तो उसको उस उस पर आप thermocouple की वायर लगा दो जो आपने डिस्प्ले कराना है। तो अब एक प्रॉब्लम सबसे बड़ी आती है कि जो तार लगा रहे हैं उसकी पोलैरिटी क्या है और ऊपर क्या डिस्प्ले हो रहा है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो एक मिली वोल्ट पे 24 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड दिखाता है। क्या एक मिली वोल्ट डीसी पर जो हमारा thermocouple है के टाइप, वो दिखाता है 25 के आसपास, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है 25 के आसपास दिखाता है। thermocouple का जो डिस्प्ले है के टाइप का, एक मिली वोल्ट डीसी यदि हम चेक करेंगे, आप ऐसा कीजिए यहाँ पर एक अपना वो ले लीजिए, क्या कहते हैं, मल्टीमीटर। तो मल्टीमीटर आपको क्या दिखाएगा, मिली वोल्ट डीसी। क्या दिखाएगा, मिली वोल्ट डीसी। सपोज यहाँ पर 20 या 24 मिली वोल्ट डीसी आ रहा है, तो ऊपर जाकर आपने क्या किया कि उसमें जो आपका thermocouple टू करंट कन्वर्टर है, K type thermocouple to current converter लगा होगा ऊपर, यदि आपके पीएलसी एनालॉग इनपुट है तो उसमें four to twenty milli ampere होगा, जो के टाइप thermocouple की जीरो से आठ सौ की value four to twenty milli ampere में कन्वर्ट करेगा। तो आपने करना क्या है, अब मैं आपको बड़े आराम से बता रहा हूँ कि करना क्या है आपको, कैसे थर्मो, पहले आप क्या करो, इसकी thermocouple पे वोल्टेज चेक करो, डीसी वोल्टेज आ रही है ट्वेंटी मिली वोल्ट डीसी, ठीक है। और आपकी जो वैल्यू कितनी आनी चाहिए वो आप चार्ट में देख लो या 25 से मल्टीप्लाई करके देख लो कितनी है। तो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू वहाँ ऊपर इतनी डिस्प्ले होनी चाहिए, नहीं डिस्प्ले हो रही तो आपने जीरो स्पैन कैलिब्रेशन करना पड़ेगा। आपका जो कन्वर्टर लगा हुआ है के टाइप thermocouple का, जो उसको four to twenty milli ampere में कन्वर्ट करेगा, मतलब जीरो से आठ सौ में उसकी सेटिंग है तो आठ सौ पे वो ट्वेंटी मिली एम्पियर शो करेगा और जीरो पे फोर मिली एम्पियर शो करेगा।
कई बार क्या होगा कि आपकी जो ज़ीरो डिस्टर्ब होगा, कई बार आपका स्पैम डिस्टर्ब होगा। रनिंग में ना छेड़े तो बेटर है, यदि आप बहुत परफेक्ट है तो रनिंग में छेड़ सकते हैं ज़ीरो स्पैम सेटिंग अपने कन्वर्टर की। तो thermocouple जो है हमेशा ध्यान रखें कि जो थर्मोकपल्स हैं वो ड्यूप्लेक्स लें। ड्यूप्लेक्स का एक बेनिफिट आपको ये मिलेगा, जब आपका एक पोर्ट ख़राब हो जाएगा सिंपल तो दूसरे में आप लगा सकते हो, तो ये डबल काम करती है। वैसे आपने एक अच्छी कंपनी की thermocouple जब सिलेक्ट करते हैं तो आप एक चीज़ों का ध्यान दो, उसमें जो मेटल यूज़ होगा वो आपसे जहाँ से ख़रीदोगे वो आपसे पूछेगा कौन सी मेटल की होनी चाहिए, मतलब इनकी इनक्लोज़र। तो सिंपल सी बात है, आप लो S S three one six, ठीक है। बाकी उसके, उसकी केसिंग के अंदर ये thermocouple का मटेरियल होगा के टाइप जे टाइप के अकॉर्डिंग, और हेड वाली लो। और इसके आगे एक वो भी होता है कि हाफ इंची बी एस पी मेल लेना है या फीमेल लेना है, वो देख लो आपकी फिटिंग कैसी है, उसके अकॉर्डिंग आप सिलेक्ट करो। और ये आप अच्छी एक बार यदि आपके सिस्टम में वाइब्रेशन नहीं है तो ये लाइफ टाइम चलने वाली है। बट एक्यूरेसी के लिए आप अच्छा मेक सेलेक्ट करो, radix सेलेक्ट कर सकते हो, तोशनीवाल या masibus, कोई भी अच्छा मेक सेलेक्ट कर लो। बट जो material S S three one six है या फिर आपके ओ ई एम के अंदर क्या लिखा हुआ है, S S three one six लिखा हुआ है तो थ्री वन सिक्स की परचेज़ कर लो, या फिर कोई और मेक मतलब लिखा हुआ है तो कर लो। इसमें ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये के टाइप thermocouple है, के टाइप thermocouple है, इसमें आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इसमें ये तार लगी हुई है, ठीक है, के टाइप thermocouple की। बट पोलैरिटी यदि हम उल्टी कर देंगे, ठीक है, तो वहाँ पर पोलैरिटी उल्टी करने से आपको आ, क्या होगा कि जो कन्वर्टर के अंदर ज़ीरो दिखाई देगा या एट हंड्रेड दिखाई देगा मैक्स, तो आप उसके अकॉर्डिंग भी तारे उल्टी कर सकते हो, या फिर मिली वोल्ट चेक कर लो यहाँ पर और एंड पॉइंट पर, तो आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिल जाएगा। तो आपको पता ही चल गया कि thermocouple को कैसे चेक करना है। यदि thermocouple नहीं है तो आप कंटिन्यूटी चेक कर सकते हो सिंपलेक्स, यदि कंटिन्यूटी आ रही है तो सिंपल सी बात है thermocouple आपकी सही है। उसके बाद मिली वोल्ट चेक कर लो, डीसी कितने मिली वोल्ट आ रहे हैं डीसी के, उसके अकॉर्डिंग उसको 25 से मल्टीप्लाई कर लो तो आपको उसकी एग्जैक्ट टेम्परेचर की वैल्यू पता चल जाएगी। तो ये एक ट्रिक्स हैं जो आप नॉर्मल अपने इंजीनियरिंग लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। और ये अधिकतर क्वेश्चनों में पूछा जाता है कि thermocouple कितने टाइप के होते हैं। thermocouple होते हैं, देखो मैं आपको बता देता हूँ, J type, K type, E type, T type, J jacket. Simple सा रूल है जैकेट का याद रखो, J K E T jacket. Second है B R S, B R S C S type, मतलब क्या हो गया jacket B R S C S type, J K E T B R S C S type के thermocouple मार्केट में अवेलेबल हैं। अब इनकी रेंज क्या है, जे की अलग रेंज है, के की अलग रेंज है, ई की अलग रेंज है, टी की अलग रेंज है। अधिकतर हम के का ही यूज़ करते हैं क्योंकि इसकी टेम्परेचर रेंज भी ज़्यादा है। कई जगह हम जे का यूज़ करते हैं जहाँ पर हमें 200 से कम मेजरमेंट करना होता है। वैसे जनरली के लेते हैं, के का मटेरियल ज़्यादा हार्ड होता है, ज़्यादा टेम्परेचर पर स्टैंड कर जाता है। जे का इतना ज़्यादा टेम्परेचर पर स्टैंड नहीं करता कि उसके और एक प्रॉब्लम हम जनरली क्या फेस करते हैं वो आपको बता रहा हूँ कि सपोज हम thermocouple ऐसी जगह पे लगा रखे हैं जहाँ पर प्रोसेस है, प्रोसेस मतलब जहाँ पर टेम्परेचर आपका पहले 200 तक जाता है, फिर आपका फिर 30 डिग्री तक बार बार चेंज होता था। उसके में आप बढ़िया कंपनी की thermocouple सिलेक्ट करो। उसका रीज़न क्या है? रीज़न मैं आपको बता देता हूँ कि जब बाबा गर्म और ठंडी होने से क्या जो उसका मटेरियल होता है thermocouple का, thermocouple का जो मटेरियल होता है वो क्या होता है कि उसके अंदर सपोज 200 पे गया, उसके बाद 30 डिग्री पे पाँच मिनट के लिए मतलब पाँच मतलब दस मिनट आप 200 पे रहेगा, उसके बाद वो पानी का साइकिल चलेगा तो उसमें 20 डिग्री टेम्परेचर आ जाएगा। उसमें क्या होता है कि मेटल के मॉलिक्यूल्स टूट जाते हैं, तो मतलब thermocouple के। तो आप एक radix वगैरह या S S three one six material बढ़िया कंपनी की लो, एक्सेल वगैरह में एक भी अवेलेबल है मार्केट में, बट वो ज़्यादा चलती नहीं है, लाइबल नहीं है, लीकेज वगैरह भी हो जाती है। तो आप एक बढ़िया कंपनी की thermocouple लो कि जिस जो आपको मतलब 2-3 साल स्टैंड करे, यदि आपका प्रोसेस डायनेमिक है तो। मतलब उसमें S S three one six material select करें, विद हेड वाला लें, उससे आपकी खुद की सेफ्टी भी रहेगी। थैंक यू फॉर वाचिंग दोस्तों, ऐसे हम इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। Please like and subscribe our channel. If you have any doubt please like write in comment. यदि आपको लगता है कि हमें कोई और technical issues sorry technical topic के ऊपर डिस्कस करें तो you should write on comment box and please like. यदि आप interview में कोई अच्छा interview एक अच्छा क्रैक करना चाहते हो, please like and subscribe our channel और बेल आइकन पे हिट करना जरूर जरूर करें, जिससे आपको फ्यूचर के वीडियोस भी आपको मिलते रहें। Thank you for watching.